जय हिंद दोस्तों, क्या आपको पता है अगर आपके माता-पिता ने साल 1994 में इंफोसिस के शेयर में अगर 15,000 रुपए भी लगा दिए होते, मात्र 15,000 रुपए, तो आज साल 2024 में उस 15,000 की वैल्यू 15 करोड़ से भी ज्यादा हो जाती। जी हां, सिर्फ उस अकेले 15,000 की वैल्यू आज के समय 15-20 करोड़ से भी ज्यादा होती। यह पावर है इन्वेस्टमेंट में, इसीलिए आप ये गलती ना करो। आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि पहली बार शेयर बाजार में इन्वेस्ट करके पैसा लगाकर लॉन्ग टर्म में 100 करोड़ रुपए का वेल्थ कैसे जनरेट करें, 100 करोड़ रुपए की इनकम कैसे करें over a long period of time, एक दो दिन में नहीं, over a long period of time. ये जो इन्वेस्टमेंट होने वाला है इसमें आपको ज्यादा पैसा नहीं लगेगा, बस आपको कंसिस्टेंट रहना पड़ेगा। इन्वेस्ट कहां करना है, कैसे करना है, कितना करना है, किस किस जगह पे करना है, सारी चीजें आज इस वीडियो में मैं आपको 5 स्टेप में क्लियर करूंगा। और मैं आपको वादा करता हूं कि भैया जब तक आप जब तक आप 100 करोड़ का वेल्थ नहीं जनरेट कर लेते तब तक मैं आपका साथ नहीं छोड़ूंगा। बस आपको इस वीडियो को एंड तक देखना पड़ेगा, इन पांचों स्टेप्स को अच्छे से समझना पड़ेगा और अगर कोई भी डाउट है तो सीधा कमेंट में लिखिए। बस ये चीज आप कीजिए और वीडियो को एंड तक देखिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। आप जितना इस चैनल को सपोर्ट करोगे उतना और अच्छे अच्छे कंटेंट मैं आपके लिए आऊंगा और साथ में मैं आपके लिए पॉडकास्ट भी लाने वाला हूं आने वाले टाइम पे इंडिया के सबसे बड़े बड़े फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट लोगों के साथ। ओके, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहला जो स्टेप है, स्टेप नंबर 1 जो आपको समझना है, अगर आपको इन्वेस्टमेंट की दुनिया में कदम रखना है, शेयर बाजार से पैसा कमाना है, तो आपको डिमांड एंड सप्लाई का कंसेप्ट समझना पड़ेगा। जी हां, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो आज के समय इंस्टाग्राम की रील देखकर शेयर बाजार में पैसा लगा रहे हैं। भैया ये गलती मत करो, मत करो। आज अगर आप 10-15 हजार का प्रॉफिट बना भी लोगे तो कल आप अपने लाखों का नुकसान कर बैठोगे। ये जो डिमांड एंड सप्लाई है, इसका कंसेप्ट अगर आपको नहीं पता है, ये बेसिक मैक्रो इकोनॉमिक्स है, ये अगर आप समझ जाते हो तो आप शेयर बाजार का पूरा खेल समझ जाओगे। देखिए शेयर बाजार का जो पूरा गेम है वो पूरी तरीके से डिपेंड करता है वैल्यूएशन के ऊपर। किसके ऊपर? वैल्यूएशन के ऊपर कि भैया कितनी कीमत है उस बिजनेस की। ये सबसे बड़ा पॉइंट होता है जिससे आप शेयर बाजार में पैसा कमा पाओगे। शेयर बाजार में लोग पैसा कैसे कमाते हैं समझते हैं एग्जाम्पल के साथ। समझ, मान लीजिए कि आपने टीसीएस का शेयर खरीदा, ठीक है ना, टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज का आपने एक शेयर खरीदा जिसके एक शेयर का भाव है 3000 रुपए। मान लीजिए फॉर एग्जांपल आपने टाटा का एक शेयर खरीदा जिसका एक शेयर का कीमत था 3000 रुपए। अब आप प्रॉफिट कब कमाओगे? आप प्रॉफिट तब कमाओगे जब ये जो 3000 का शेयर है, मान लीजिए ये 3000 से बढ़कर 3500 हो जाता है, तो आपको प्लस 500 का आपको प्रॉफिट हो जाएगा। और अगर आपका ये जो शेयर है उसका जो दाम है वो 2500 हो जाता है 3000 से घटके, तो आपको माइनस फाइव हंड्रेड का लॉस हो जाएगा। जी हां, तो दोनों सिचुएशन आपको समझना पड़ेगा। एक सिचुएशन में, एक केस में आपको 500 का प्रॉफिट हुआ, दूसरे केस में आपको 500 का लॉस हुआ। ये प्रॉफिट और ये लॉस हुआ कैसे, इसको समझने के लिए आपको समझना पड़ेगा डिमांड एंड सप्लाई। जी हां, घबराइए मत, ये डिमांड एंड सप्लाई कोई बड़ी चीज नहीं है, मैं आपको समझाता हूं। मान लीजिए, मान लीजिए, ध्यान से सुनिएगा मेरी बात, मान लीजिए कि आज के समय, आज के समय अगर जो सोना है, जो गोल्ड है, उसकी सप्लाई भयंकर तरीके से बढ़ जाए। आज अगर ऐसा हो, मतलब ऐसा होगा तो नहीं, हाइपोथेटिकली मान लीजिए कि जमीन से, जमीन से सोना उगना शुरू हो जाए अपने आप, जैसे पेड़ पौधा उगता है, तो आज के समय सोने की भाव जो है क्या वो रह पाएगी? गोल्ड की जो वैल्यू है वो वैल्यू क्या उस हिसाब की रह पाएगी जब गोल्ड हर एक राह चौराहे पे आपको गिरा मिलेगा? नहीं मिलेगा। गोल्ड आज प्रीशियस क्यों है? क्योंकि भैया उसकी सप्लाई लिमिटेड है, और जिस चीज की सप्लाई कम होती है तो उसकी डिमांड ज्यादा होती है, और जिसकी डिमांड ज्यादा होगी तो उसकी प्राइस भी ज्यादा होगी। और उसी तरह दूसरी तरफ अगर सोना हर एक राह चलते किनारे में आपको जमीन से उगता हुआ दिखे तो हर जगह गोल्ड ही गोल्ड होगा, इसका मतलब उसकी सप्लाई बहुत ज्यादा होगा, तो कोई भी व्यक्ति उसको खरीदने के लिए ज्यादा पैसा नहीं देगा, और जब उसके लिए ज्यादा पैसा लोग नहीं देंगे तो उसकी डिमांड कम हो जाएगी। जी हां, यही होता है डिमांड एंड सप्लाई का पूरा पूरी खेल। और ठीक यही चीज का खेल करके बड़े-बड़े बिजनेसमैन, बड़े-बड़े बिजनेसमैन बनते हैं। आपको क्या लगता है मुकेश अंबानी, मुकेश अंबानी कैसे बन गए? रतन टाटा, रतन टाटा कैसे बन गए? धीरूभाई अंबानी, धीरूभाई अंबानी कैसे बन गए? राकेश झुनझुनवाला, राकेश झुनझुनवाला कैसे बन गए? ये जितने भी बड़े-बड़े दिग्गज हस्तियां हैं हमारे देश के, पूरे दुनिया के, Jeff Bezos, Mark Zuckerberg, Elon Musk, ये कैसे खेल रहे हैं? ये खेल रहे हैं वैल्यूएशन का गेम। जी हां, सबसे पहले क्या होता है आपको समझना पड़ेगा कि जिस चीज की डिमांड मार्केट में बनी रहेगी उसकी प्राइस बढ़ते रहेगी, और दूसरी तरफ जिस चीज की डिमांड बहुत कम होगी और इसका मतलब उसकी सप्लाई बहुत ज्यादा होगी, उसकी प्राइस कभी बढ़ेगी नहीं, उस केस में आप पैसे नहीं कमा पाओगे। तो आपको हमेशा हमेशा ऐसे जगह पे अपने पैसे को लगाना है जहां पर डिमांड जो है या तो कांस्टेंट है या फिर इंक्रीजिंग है। आप अगर अपना पैसा ऐसे सेक्टर में लगाओगे जिसकी डिमांड डिक्लाइनिंग है तो आप उससे कभी पैसा नहीं कमा पाओगे। जी हां, आपको यह समझना पड़ेगा। मान लीजिए, मान लीजिए कोई शेयर है, फॉर एग्जांपल एबीसी है ना, एबीसी कंपनी लिमिटेड है, एबीसी पब्लिक लिमिटेड कंपनी है, कोई भी कंपनी है, ये कोई प्रोडक्ट बनाती है, इस प्रोडक्ट का नाम कुछ भी हो सकता है, एक्स वाई जेड, फर्क नहीं पड़ता, ठीक है ना। मान लीजिए ये क्या करती है, ये बनाती है आपके लिए बैट, ठीक है ना।
ये करती है आपके लिए बैट बनाती है जो ट्रेडिशनल बैट आते थे। आज के समय तो बहुत तरीके के बैट आ गए हैं, एरोडायनामिक्स के हिसाब से बैट आते हैं जो प्रॉपर हवा को काटते हैं, लेकिन ये जो एबीसी कंपनी पब्लिक लिमिटेड है ये क्या करती है, बैट बनाती है ट्रेडिशनल बैट, ठीक है ना। आज ये कंपनी थोड़ी बहुत प्रॉफिटेबल है, लेकिन ये जो प्रोडक्ट बना रही है ये कंपनी, ये ट्रेडिशनल बैट्स बना रही है जो बहुत पहले बल्ले आते थे बैट क्रिकेट खेलने के लिए उस हिसाब की। तो उस बैट की जो डिमांड होगी वो धीरे-धीरे मार्केट में डिक्लाइन हो रही है। तो आज आपने इस कंपनी का मान लीजिए फॉर एग्जांपल साल 2024 में आपने इस कंपनी का शेयर खरीदा है मान लीजिए हजार रुपए में, एक हजार रुपए में। अगले साल, साल 2025 में इसका एक शेयर का दाम हो जाता है 1500 रुपए। आपको इस केस में प्रॉफिट तो दिख रहा है, लेकिन साल 2025 में मान लीजिए कोई एक रेवोल्यूशनरी कंपनी आती है जो कहती है कि भैया अब से हम ऐसा बैट बनाएंगे जो कि हल्का भी होगा, जो पूरी तरीके से हवा को काटेगा, वो पूरी तरीके से मतलब बैट्समैन के लिए प्रॉपर कंफर्टेबल ग्रिप लेके आएगा। ये सारी फैसिलिटी एक बड़ी कंपनी लेके आती है। तो उस समय एबीसी कंपनी लिमिटेड का बिजनेस हिल जाएगा क्योंकि ये तो ट्रेडिशनल बैट बनाती थी, राइट। मान लीजिए ये सपोज मान लीजिए ये ट्रेडिशनल बैट से उस नए बैट पे शिफ्ट नहीं कर पाती है, इसके पास उतना पैसा नहीं होता है, उतनी टेक्नोलॉजी नहीं होती है। तो जो दूसरा नया कंपनी आएगा, मान लीजिए X Y Z public limited company जो अच्छा बैट बनाएगा, मॉडर्न बैट, उसको देखा देखी और भी लोग आ जाएंगे कॉम्पिटिटर्स जो वैसा बैट बनाना शुरू कर देंगे। तो बहुत सारे लोग आएंगे जो मॉडर्न बैट बनाना शुरू कर देंगे। एंड वहीं दूसरी तरफ इसका जो बिजनेस है, इसका जो बैट होगा ट्रेडिशनल बैट, इसके ट्रेडिशनल बैट का जो डिमांड जो साल 2025 में मान लीजिए यहां पे रहा हो, वो धीरे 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 इसकी प्रोडक्ट की डिमांड धीरे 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 गिरते चली जाएगी। और इसकी प्रोडक्ट की डिमांड अगर गिरेगी इस कंपनी की, मान लीजिए साल 2028 तक इसकी कम, इसकी बैट की जो सेल्स है वो इस हिसाब से नीचे चली गई, लोग मॉडर्न बैट ले रहे हैं, इसकी बैट की सेल्स गिर गई, इस बैट इस कंपनी की सेल्स गिरेगी तो इसकी प्रॉफिट भी गिर जाएगी, इसकी प्रॉफिट गिरेगी तो ऑब्वियसली मतलब कंपनी के पास कैश नहीं बचेगा, कैश नहीं बचेगा तो कंपनी को और कर्ज लेना पड़ेगा, मतलब कंपनी की लाइबिलिटी बढ़ेगी। ओवरऑल बिजनेस का फंडामेंटल पूरी तरीके से डिसरप्ट हो चुका होगा, पूरा बर्बाद हो चुका होगा। और तब तक क्योंकि कंपनी का जो प्रॉफिट है ना वो बढ़िया है, ना सेल्स बढ़िया है, ना कंपनी का ग्रोथ बढ़िया है, ना कंपनी रिटर्न बनाकर दे रही है, कंपनी कर्ज में है, ये देखकर कंपनी के जो शेयर का जो डिमांड होगा वो भी गिरता चला जाएगा। और डिमांड गिरेगा इसका मतलब सप्लाई बढ़ेगा, और अगर सप्लाई बढ़ेगा और डिमांड गिरेगा तो ऑब्वियसली साल 2028 तक इसके शेयर का दाम 1500 से गिर के हो सकता है 500 पे चला जाए, और उस केस में आपको 500 रुपए का लॉस हो जाएगा, राइट। तो ये चीज आपको ध्यान से समझना है कि भैया जहां भी आप अपने पैसे को लगाओ, जिस सेक्टर में, जिस कंपनी में, जिस भी जगह पे, जिस भी एसेट क्लास में, चाहे वो कोई जमीन भी क्यों ना हो, हमेशा याद रखना उस एसेट की, उस प्रोडक्ट की जो जिस भी कंपनी में आप पैसा लगाया हो, जो भी प्रोडक्ट वो कंपनी बना रही है, उसकी डिमांड मार्केट में बहुत फ्यूचरिस्टिक कांस्टेंट होना चाहिए या फिर वो फ्यूचर में काफी इंक्रीजिंग होना चाहिए, तभी जाकर आप उस कंपनी से पैसा कमा पाओगे। समझ गए? ये समझना आपके लिए बहुत जरूरी था, इसके बिना आप पैसे नहीं कमा सकते। बहुत ऐसे लोग हैं ना, बहुत ऐसे यूट्यूबर इन्फ्लुएंसर्स हैं जो आपको शॉर्टकट में पैसा कमाने का ट्रिक बताते हैं। वो काम मैं नहीं करता। मेरा मानना है कि जब तक आप पढ़ोगे नहीं, जब तक आप समझोगे नहीं, जब तक आप जड़ से मजबूत नहीं होगे, तब तक आप पैसे नहीं कमा सकते। किसी भी यूट्यूबर का एक मिनट का वीडियो देखकर, एक रील देखकर आप पैसे नहीं बना लोगे, बिल्कुल नहीं। अगर पैसा कोई बनाएगा उस केस में तो सिर्फ वो यूट्यूबर। अगर आपको चीजें जड़ से समझनी है तो आपको ऐसे लंबे लंबे वीडियोस देखने पड़ेंगे, आधे आधे घंटे का नॉलेज लेना पड़ेगा। ये सब चीजें आपको किताबों में नहीं मिलेंगी, आपको अदर देन बुक्स भी चीजें एक्सप्लोर करना पड़ेगा जिंदगी में पैसे कमाने के लिए। ठीक है, तो ये है डिमांड एंड सप्लाई का खेल। अब आपने डिमांड एंड सप्लाई को समझ लिया, ठीक है, हमें ऐसे जगह अपने पैसे को लगाना है जहां पर डिमांड कांस्टेंट रहे या फिर फ्यूचर में काफी इंक्रीजिंग हो, राइट। अब पैसा लगाए कहां, ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज है। तो इसके लिए मैं आपको चार एसेट क्लास बताता हूं जहां पर आप अपने पैसे को लगा सकते हो। चारों के चारों एसेट क्लास आपके पैसे को इक्विटी में लगाएंगे, मतलब शेयर बाजार में लगाएंगे, लेकिन डायरेक्टली या फिर इनडायरेक्टली। अब वो आपको डिसाइड करना है कि आपको अपना पैसा कहां और कैसे लगाना है। सबसे पहला ऑप्शन और स्टेप नंबर टू ध्यान से सुनिएगा, वो है ब्लू चिप स्टॉक्स। जी हां, ये जो ब्लू चिप स्टॉक्स है, इसके नाम पे मत जाइए। Blue chip stock, blue chip का मतलब होता है कसीनो में जो कसीनो का गोटी होता है ना, ब्लू चिप, उसको कहते हैं ब्लू चिप। कसीनो में बहुत तरीके की गोटी होती है, लाल गोटी, हरी गोटी, नीली गोटी, तो उसमें से जो ब्लू चिप गोटी होती है वो सबसे महंगा एंड सबसे प्रीमियम गोटी होती है। तो इसको कसीनो या सट्टा बाजार मत समझिएगा। ब्लू चिप स्टॉक को मतलब एक प्रीमियम स्टॉक बोला जाता है शेयर बाजार के टर्म्स में, शेयर बाजार के बोलचाल में। ये जो ब्लू चिप स्टॉक होता है, इसका मतलब ऐसा शेयर, ऐसे ऐसे कंपनी का शेयर, ऐसे ऐसे कंपनीज जो आज भयंकर स्ट्रांग है, बहुत बड़ी बड़ी कंपनी बन चुकी है भारत की, जिसके गिरने के चांसेस बहुत कम है। जैसे कि आपका, आप लगा लो एच यू एल, ठीक है ना, Hindustan Unilever, S B I, State Bank of India, H D F C bank, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, ऐसे ऐसे बड़े बड़े, रिलायंस इंडस्ट्रीज, ठीक है ना, उसके बाद आपका टी सी एस, उसके बाद आपका I T C, ऐसे बहुत बड़े बड़े companies, Asian Paint, ICICI bank, Dabur, Nestle, है ना, पेडिलाइट, उसके बाद आपके बहुत सारे मारिको, बहुत सारे वरुण बेवरेजेस, ऐसे बड़े बड़े ब्लू चिप कंपनीज जो आज बहुत बड़े हैं, महिंद्रा एंड महिंद्रा, टाटा मोटर्स, ये सारे बड़े बड़े कंपनी है, ये सारे ब्लू चिप है, जाइंट है। ये ऐसे कंपनी है कि अगर इन कंपनियों का शेयर गिर जाए तो ओवरऑल भारत का शेयर बाजार गिर जाएगा एक बार, राइट। अगर आपको पैसा कमाना है, आपको पता है मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में बताया था कि विप्रो या फिर इंफोसिस के शेयर में बहुत पहले साल 1990s में अगर आपके मदर फादर ने पैसा डाला होता मात्र 10-15 हजार, तो आज उसकी कीमत 15-20 करोड़ से भी ज्यादा होती अकेले उस 10-15 हजार की वैल्यू अकेले। और आने वाले समय में वो पैसा अब अगर लगा रहा है 1990 से लेकर आज तक लगा हुआ है, तो वो पैसा आज से 10 साल बाद 100 करोड़ से भी ऊपर जा चुका होगा। ये गारंटी है, ये होगा, ये होगा, ये होगा। और यही चीज आप भी कर पाओगे अगर आप अपना पैसा ऐसे स्टॉक्स में लगाओगे, चाहे वो हिंदुस्तान यूनिलीवर हो, एसबीआई हो, एचडीएफसी बैंक हो, रिलायंस इंडस्ट्री हो, टीसीएस हो। आप ऐसे सोच के देखिए, अगर कोई बंदा मेरे से क्रॉस क्वेश्चन करता है कि सर जरूरी नहीं, जरूरी तो नहीं कि एसबीआई अगर गिर जाए तो बाकी सारी बैंक भी गिर जाएंगी, एचडीएफसी बैंक भी गिर जाए तो बाकी सारी बैंक भी गिर जाएंगी, एचयूएल का अगर धंधा बंद हो जाए तो बाकी कंपनी नहीं चलेंगी, ऐसा तो नहीं है, तो इसमें ही पैसा क्यों लगाए? तो आप ऐसे समझिए, मैं हर वीडियो में आपको बार बार बोलने की कोशिश करता हूं। मान लीजिए भारत का सबसे बड़ा बैंक कौन है, सबसे बड़ा बैंक कौन है? एसबीआई, उसके बाद एचडीएफसी बैंक प्राइवेट में, फिर आईसीआईसीआई बैंक, कोटक महिंद्रा बैंक, ये सारे बड़े बड़े बैंक हैं, राइट। ध्यान से सुनिएगा मेरी बात, एग्जाम्पल बहुत प्रीमियम है आपके लिए, सौ टका की बात बता रहा हूं आपको, आपको कमेंट भी करना है बढ़िया सा। तो मान लीजिए ये जो देश के सबसे बड़े बड़े बैंक्स हैं आज के समय, जहां पर लोग अपना ज्यादातर पैसा लगा रहे हैं, ज्यादातर पैसा अपना रख रहे हैं, लोन ले रहे हैं वगैरह वगैरह, इनके अलावा और भी चुटपुट बहुत सारे बैंक हैं, ना जाने कितने बैंक्स हैं आज के समय, बहुत सारे हजारों बैंक्स हैं। लेकिन आप ऐसा सोचिए कि क्या हो, कल कुछ ऐसा हो जाए, कल कुछ ऐसा हो जाए, भगवान ना करे एचडीएफसी बैंक बंद हो जाए, एसबीआई बंद हो जाए, आईसीआईसीआई बैंक बंद हो जाए, रातों रात की बात कर रहा हूं मैं, कोटक महिंद्रा बैंक बंद हो जाए। अगर ये सारे बैंक्स धीरे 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 बंद होना शुरू हो जाए, केनरा बैंक बंद हो जाए, जितने भी बड़े बड़े बैंक्स हैं, एक्सिस बैंक बंद हो जाए, तो आपको क्या लगेगा कि बाकी बैंक को लोग फिर पैसा देंगे? आप ऐसे सोचिए कि एसबीआई का धंधा बंद हो गया, एसबीआई में लोग पैसा नहीं डाल रहे हैं, एचडीएफसी में लोग पैसा नहीं डाल रहे हैं, आईसीआईसीआई बैंक में लोग पैसा नहीं डाल रहे हैं, तो क्या लोग उन बड़े बड़े बैंक से अपना पैसा निकाल कर किसी प्राइवेट एंड छोटे मोटे बैंक्स में अपना पैसा लगाएंगे? आपको ऐसा लगता है? सोच के देखिएगा जरा, लॉजिकली सोचिएगा। मतलब आप बड़े से बंगलों से निकलकर छोटी से झोपड़पट्टी में रहने जाओगे खुद की मर्जी से, कभी ऐसा करोगे नहीं, राइट? ये लॉजिकली सोचिए। तो ये कुछ ऐसे बिजनेसेस हैं, अगर ये बंद होते हैं, ये सभी के सभी बिजनेस अगर एक बार में कोलैप्स कर जाते हैं तो पूरा का पूरा देश ठप हो जाएगा। अगर SBI, HDFC bank, ICICI, Kotak, Axis, ये जितने भी बड़े बड़े बैंक मैं आपको बता रहा हूं, ये अगर रातों रात बंद हो जाए, इसका मतलब है जितने भी छोटे मोटे बैंक्स हैं वो तो मर गए, वो तो खत्म हो गए हैं, तब जाकर के ये बड़े बैंक डिसॉल्व हुए हैं। जब इन बड़े बैंकों की औकात नहीं रही तो क्या वो छोटे बैंक क्या उखाड़ लेंगे? कुछ भी नहीं। तो लॉजिकली सोचिएगा, ये है ब्लू चिप कंपनीज, ये ऐसे कंपनीज है जो बहुत प्रीमियम है। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि ये कंपनी आज भी आपको रातों रात अमीर बना देगी, नहीं, इन कंपनियों ने बहुत लोगों की जिंदगी बदली है। Wipro, TCS, Infosys, Reliance Industries, HUL, HDFC bank, बहुत लोगों की किस्मत चेंज करी है इन कंपनियों ने, बहुत सारे लोगों की। लेकिन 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 उसके लिए आपको सब्र रखना पड़ेगा, लॉन्ग टर्म तक इंतजार करना पड़ेगा, क्योंकि ये कंपनी ऑलरेडी बहुत जाइंट हो चुकी है।
आज के समय अगर रिलायंस का शेयर 2000 से 4000 हो जाए तो उसके लिए रिलायंस के पूरे बिजनेस को डबल होना पड़ेगा, समझ रहे हो? और Reliance itself a very biggest business of our country, सबसे बड़ा धंधा रिलायंस चला रहा है हमारे पूरे देश का। तो अगर मैं कह रहा हूं कि रिलायंस का शेयर का प्राइस डबल हो गया तो उसके लिए रिलायंस के बिजनेस को भी डबल होना पड़ेगा। और रिलायंस का बिजनेस को डबल करने के लिए तो पहले लाखों करोड़ों हजारों रुपए की इन्वेस्टमेंट लगानी पड़ेगी, तब जाकर के रिलायंस का बिजनेस डबल होगा। एंड बिजनेस डबल होने के बाद उसका शेयर प्राइस डबल होगा। लेकिन यह भी नहीं होगा कि रातों रात रिलायंस बंद हो जाए, रातों रात एचडीएफसी बैंक बंद हो जाए, रातों रात एसबीआई बंद हो जाए, ऐसा भी नहीं होगा। तो यहां पर इन ब्लू चिप स्टॉक्स में आपको मिलेगा सेफ्टी, सिक्योरिटी एंड आपको लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम का मजा भी मिलेगा। लंबे समय में आपको अच्छा खासा प्रॉफिट भी देखने को मिलेगा, राइट। अभी तक अगर आपको मजा आ रहा है तो कमेंट कीजिए, भैया मजा आ गया, मजा आ गया, आप ऐसे वीडियो और लेके आइए, आप शेयर कीजिए, ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए, जितना शेयर करोगे उतना मैं ऐसी वीडियोस आपके लिए लाऊंगा। अब बढ़ते हैं स्टेप नंबर थ्री पे, ध्यान से सुनिएगा। थर्ड नंबर स्टेप तो बहुत भयंकर, देखिए ये बताता है ग्रोथ स्टॉक्स। जी हां, ग्रोथ स्टॉक्स में, हाई ग्रोथ स्टॉक्स में आप अपना पैसा लगा सकते हो। सबसे पहला ऑप्शन मैंने आपको, आपको बताया ब्लू चिप स्टॉक्स। अब दूसरा ऑप्शन मैं आपको बता रहा हूं high growth stocks. High growth, जहां पर आप डायरेक्टली अपना पैसा ऐसे शेयर्स में लगाओगे जिसमें ग्रोथ पोटेंशियल्स बहुत ज्यादा है। आप बोलोगे सर एक एग्जांपल तो दीजिए। फॉर एग्जांपल जोमैटो। क्या? जोमैटो, जी हां। अब ये जोमैटो क्या है? जोमैटो आज के समय पूरे भारत में फूड डिलीवरी बिजनेस के अंदर मोनोपोली रखता है। समझिएगा इस एग्जांपल को। जोमैटो के अलावा आज के समय कोई भी ऐसा लिस्टेड कंपनी नहीं है शेयर बाजार में जो कि जो कि फूड डिलीवरी बिजनेस के अंदर हो। पूरे भारत में दो ही सबसे बड़े कंपनी ऐसे हैं जो फूड डिलीवरी बिजनेस के अंदर अंदर है। सबसे पहला जोमैटो, दूसरा स्विगी। लेकिन स्विगी आज भी लिस्टेड नहीं है शेयर बाजार के अंदर। स्विगी लिस्ट होने वाली है लेकिन हुई नहीं है। तो जोमैटो जो है वो अकेले मोनोपोली कर रहा है पूरे शेयर बाजार में इस इंडस्ट्री के अंदर। जोमैटो के अलावा और कोई कंपनी नहीं है। और जोमैटो जितनी तेजी से आज के समय एक्सपैंड कर रहा है, स्पेशली क्विक कॉमर्स में, ब्लिंकिट, आप आज दिल्ली चले जाओ, मुंबई चले जाओ, मैं आज दिल्ली में हूं प्रेजेंटली, ये वीडियो मैं दिल्ली से बना रहा हूं, आप कहीं भी चले जाओ देश के किसी भी कोने में, मैं आपको गारंटी देता हूं भैया कि जोमैटो जैसा बिजनेस आपको कहीं नहीं मिल सकता। जोमैटो जो ब्लिंकिट का बिजनेस चला रहा है भैया, छह से सात मिनट के अंदर आपके घर में ग्रोसरी डिलीवर हो जाता है। कोई भी फूड, खाना, कुछ भी छोटा बहुत मंगाना हो, छह से सात मिनट के अंदर। यह है जोमैटो का धंधा। हर बड़े शहर में जोमैटो ने अपना वेयर हाउस बना रखा है जहां पर कुछ भी सामान हो, ग्रोसरी का आइटम, वो अपने गोडाउन में रखता है, वेयर हाउस में रखता है, बस आप ऑर्डर करो एंड वहां से निकल के भागता है आपके घर की तरफ। यह है जोमैटो का पावर। तो जोमैटो अभी अभी थोड़ा प्रॉफिटेबल बनना स्टार्ट हुई है, लेकिन अभी जिस हिसाब से मैं जोमैटो का बिजनेस देख रहा हूं, ये बहुत ज्यादा हाई ग्रोथ इंडस्ट्री के अंदर काम कर रहा है, बहुत ज्यादा हाईली ग्रोथ इंडस्ट्री के अंदर है आज के समय जोमैटो। अब बोलोगे सर इसके अलावा एक और एग्जांपल देके दिखाइए, तो, तो एक बहुत ही प्रीमियम आ, आपके लिए मैं एक शेयर दे रहा हूं, बहुत लोगों का फेवरेट है, जो कि है जियो फाइनेंस, ठीक है ना। जियो फाइनेंस, जियो फाइनेंशियल जो एक बहुत ही खतरनाक शेयर है, जो आज के समय बहुत हाईली ओवर वैल्यूड है, मैं ये मान रहा हूं, लेकिन जियो फाइनेंस का जो बिजनेस है वो भयंकर है, भयंकर बिजनेस के अंदर है। आज के समय सबसे ज्यादा हाई ग्रोथ इंडस्ट्री कौन सा है? कौन सा? अपने आप में शेयर बाजार, डीमैट अकाउंट, ब्रोकरेज इंडस्ट्री। ये जो ब्रोकरेज है ना, ये जो आपका जो बीच में मिडिल मैन वाला इंडस्ट्री है, ये जो ब्रोकरेज है, जोमैटो, आपका जो अपस्टॉक हो गया, जीरोधा हो गया, ग्रो हो गया, ये जो इंडस्ट्री है, जो ब्रोकरेज इंडस्ट्रीज है, जहां पर लोग आते हैं इनके प्लेटफॉर्म पे, जो डीमैट अकाउंट खोलते हैं, शेयर बाजार में पैसा लगाते हैं, ये जो इंडस्ट्री है एसेट मैनेजमेंट कंपनी वाली इंडस्ट्री, ये इंडस्ट्री बहुत तेजी से ग्रो कर रही है, क्योंकि आज भी भारत में मात्र 3 से 5% लोग ही ऐसे हैं जो इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, शेयर बाजार में पैसा लगा रहे हैं, और इसका पेनिट्रेशन अभी बहुत ज्यादा होने वाला है आने वाले 5 सालों के अंदर। और जियो फाइनेंशियल आज के समय ब्लैक रॉक, जो दुनिया के सबसे बड़ी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन में से एक है, उसके साथ हाथ मिलाकर कोलैबोरेट करके इस सेक्टर के अंदर घुसा है। और आने वाले समय में इसमें कोई भी मतलब डाउट नहीं है कि इस पर्टिकुलर सेक्टर को यह कंपनी डिसरप्ट कर सकता है, बड़े बड़े ब्रोकर्स का दिमाग खराब कर सकता है जियो फाइनेंशियल अकेले। अब जरूरी नहीं है कि जोमैटो ऐसा कर ही देगा, जियो फाइनेंशियल ऐसा कर ही देगा, लेकिन मैं आपको एग्जांपल दे रहा हूं कि ये जो अलग-अलग, ये जो जितने भी कंपनी आपको बता रहा हूं, ये हाई ग्रोथ इंडस्ट्री के अंदर है। इसके अलावा और भी कंपनी ऐसे हैं जो बहुत हाईली ग्रोथ इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं, जैसे कि आपके उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस बैंक हो गई, थोड़े टाइम पहले आई थी आपका आईडीएफसी फर्स्ट बैंक, जो कि जिसका शेयर प्राइस भयंकर तरीके से ऊपर गया, बहुत ही छोटी बैंक थी, आज बहुत बड़ी बैंक हो चुकी है आईडीएफसी फर्स्ट बैंक। बड़े बड़े शहर में जाएंगे तो आईडीएफसी फर्स्ट बैंक का नाम हो चुका है ब्रांड एचडीएफसी जैसा, राइट। आने वाले समय का उसे एचडीएफसी बोला जा रहा है। तो ये बहुत हाईली स्टॉक्स है, हाईली ग्रोथ स्टॉक्स है, ठीक है ना। इनमें आप अपना पैसा लगा सकते हो अगर इनकी फंडामेंटल आपको पसंद आती है तो। ये वीडियो कोई भी रिकमेंडेशन नहीं है, लेकिन अगर आप कमेंट करोगे तो मैं ऐसे और भी स्टॉक्स के नाम आपको बताऊंगा एनालाइज करके, जिनमें आप पैसे लगा सकते हो। बस आप कमेंट कीजिए ऐसे और भी हाई ग्रोथ स्टॉक्स को जानने के लिए, राइट। अब देखिए, आपको मैंने पहला ऑप्शन बता दिया ब्लू चिप स्टॉक्स, दूसरा ऑप्शन मैंने आपको बता दिया हाई ग्रोथ स्टॉक्स, ठीक है ना। अब जो थर्ड ऑप्शन मैं आपको बताने वाला हूं एंड जो फोर्थ स्टेप है, ध्यान से सुनिएगा, इसके बाद जो आखिरी स्टेप है वो आपका दिमाग खराब कर देगा, मजा आ जाएगा आपको। लेकिन उससे पहले थर्ड स्टेप बताता है म्यूचुअल फंड इन्वेस्टमेंट। जी हां, म्यूचुअल फंड में आप पैसे लगाइए। अगर आप शेयर बाजार में बिल्कुल नए होना और अगर आपके पास बिल्कुल समय नहीं है लेकिन आपको पैसा बहुत कमाना है तो म्यूचुअल फंड में पैसे लगाइए। भैया म्यूचुअल फंड में मैं खुद पैसा लगाता हूं, जितना मैं शेयर बाजार में एक्टिवली नहीं निवेश करता हूं, टू बी वेरी ऑनेस्ट, उससे ज्यादा मैं म्यूचुअल फंड में पैसे लगाता हूं। सच बता रहा हूं, ये बात दिल से बता रहा हूं। जितना लोगों की महीने की सैलरी होती है उससे ज्यादा मेरा एसआईपी कटता है म्यूचुअल फंड के अंदर। जी हां, हर महीने लाखों के एसआईपीज मेरे चलते हैं म्यूचुअल फंड के अंदर, क्योंकि मुझे पूरा भरोसा है, पूरा भरोसा है कि आज नहीं, आज से 20 साल बाद मेरे पास एटलीस्ट इतना वेल्थ तो होगा कि मेरे बच्चों को कभी परेशान होने की जरूरत नहीं पड़ेगी पैसों के लिए। ये मैं गारंटी के साथ कहता हूं आपको, लिख के देता हूं आज। तो म्यूचुअल फंड में पैसा कैसे लगाना है, तो म्यूचुअल फंड एक एएमसी है, एसेट मैनेजमेंट कंपनी है। मान लीजिए एक दलाल है बीच का, ठीक है ना, एएमसी, सॉरी एएमसी बिजनेस के अंदर है म्यूचुअल फंड, जहां पर आप क्या करोगे, लाइक अपना जो पैसा है, आप अपना पैसा, मान लीजिए आपके पास कोई पैसा है, ठीक है ना, ये आप हो और आपके पास आज एक लाख रुपए है, ये पैसा आपको कहां इन्वेस्ट करना है, stock market में, ठीक है ना। और आपके पास भैया इतना समय नहीं है कि आप अपना पैसा डायरेक्टली एक लाख रुपए stock market में लगा दो, ना आपके पास पैसा है, ना आपके पास समय है, ना आपके पास एक्सपर्टीज है, ना आपको, ना आप ये माथापच्ची करना चाहते हो, क्योंकि खुद से शेयर में पैसा लगाना बहुत रिस्की बिजनेस है, बहुत ज्यादा। खुद से हाई ग्रोथ स्टॉक को सिलेक्ट करना यह भी बहुत रिस्की चीज है। लेकिन अगर आप ये पैसा किसी और को दे दो, किसी ऐसे एक्सपर्ट को दे दो जिसका दिन रात का काम यही है, जो आपके बिहाफ में पैसे को लगाकर आपको ग्रो करके दे और बदले में थोड़ा बहुत कमीशन ले, तो उसके लिए म्यूचुअल फंड बेस्ट ऑप्शन है कि आप अपना पैसा दीजिए एएमसी को, एसेट मैनेजमेंट कंपनी को, वो आपके बदले इस पैसे को लगाएंगी stock market में। जी हां, वो आपके बदले इस पैसे को शेयर बाजार में लगाएंगी और आपको एक हेल्दी रिटर्न जनरेट करके देंगी, इसका वादा है, ठीक है ना। अगर आपको ज्यादा पैसे कमाने हैं म्यूचुअल फंड से तो उसके ऊपर मैं एक डेडिकेटेड वीडियो बना दूंगा कि कैसे पैसा कमा सकते हो। लेकिन मैं आपको एक मोटा मोटा मैथ बता देता हूं कि देखिए, अगर आपको ब्लू चिप स्टॉक्स में पैसा लगाना है थ्रू म्यूचुअल फंड, देखिए मैंने आपको म्यूचुअल फंड, मैंने आपको स्टार्टिंग में ब्लू चिप स्टॉक बताया, मैंने आपको एग्रेसिव स्टॉक भी बताया, लेकिन अगर आप ब्लू चिप स्टॉक या फिर एग्रेसिव स्टॉक में भी खुद से पैसा नहीं लगा पा रहे हो तो आप इनका म्यूचुअल फंड में पैसा लगा सकते हो, जैसे कि आप लार्ज कैप फंड में पैसा लगा सकते हो, ठीक है ना। Large cap fund, large cap fund के अंदर आपको बहुत सारे ब्लू चिप स्टॉक्स वाले फंड दिख जाएंगे जो आपका पैसा डायरेक्ट ब्लू चिप में लगाएंगे। उसके बाद आप मिड कैप फंड में अपना पैसा लगा सकते हो जहां पर रिस्क बहुत ज्यादा है लेकिन रिटर्न भी बहुत ज्यादा है। एंड थर्ड, आप अपना पैसा लगा सकते हो स्मॉल कैप फंड में, जहां पर आपको भयंकर रिस्क देखने को मिलेगा और भयंकर रिटर्न भी देखने को मिलेगा over a long period of time, right. या फिर आप अपना पैसे को लगा सकते हो फ्लेक्सी कैप फंड में। फ्लेक्सी कैप फंड मतलब आप अपने पैसे को एक एसेट मैनेजमेंट कंपनी के फंड मैनेजर को दो और वो अपने एक्सपर्टीज के अकॉर्डिंग एंड मार्केट कंडीशन के अकॉर्डिंग आपके इस पैसे को थोड़ा लार्ज में भी लगाएगा, थोड़ा मिड में भी लगाएगा, थोड़ा स्मॉल में भी लगाएगा। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको कहां क्या लगाना है। क्या लोग इससे पैसे बनाते हैं? हंड्रेड परसेंट बनाते हैं, हंड्रेड परसेंट, है ना। म्यूचुअल फंड कैसे काम करता है, म्यूचुअल फंड क्या होता है, कौन से म्यूचुअल फंड में पैसा लगाए जो आपको बहुत ज्यादा रिटर्न दे, ये जानने के लिए भैया कमेंट कीजिए, मैं उसके ऊपर भी वीडियो ला दूंगा। एंड इसके ऊपर मैं डेडिकेटेड पॉडकास्ट लाऊंगा इंडिया के one of the biggest investors के साथ। अगर आपको देखना है वो पॉडकास्ट, अगर आप हमारे चैनल पे पॉडकास्ट जानना चाहते हो बड़े-बड़े सेलिब्रिटीज के साथ जो कि छोटे होंगे, बीस पच्चीस मिनट के, एक-एक घंटे के नहीं, तो आप कमेंट कीजिएगा, आपको मजा आ जाएगा। सारी चीज आपके लिए मैं लाऊंगा, सारा इंतजाम आपके भैया ने कर रखा है, आप बस कमेंट कीजिए, राइट।
एंड आखिरी जो लास्ट फोर्थ नंबर, जो सबसे भयंकर चीज है पैसा लगाने के लिए, वो है ईटीएफ इन्वेस्टिंग। जी हां, एक्सचेंज ट्रेडेड फंड इन्वेस्टिंग। जी अभी जो मैंने आपको म्यूचुअल फंड बताया, देखिए ये भी म्यूचुअल फंड की तरह होता है, मैंने बार-बार अपनी वीडियो में बताया है, ये भी म्यूचुअल फंड की तरह होता है, लेकिन म्यूचुअल फंड जनरली एक एक्टिव फंड होता है और जो ईटीएफ फंड है, जो ईटीएफ एक्सचेंज ट्रेडेड फंड है, ये जनरली मोस्टली ये क्या होते हैं, पैसिव फंड, जहां पर आपको एक्सपेंस रेशियो सबसे कम लगता है। और जैसे आप एक शेयर को एक्सचेंज से खरीदते हो, जीरोधा अपस्टॉक के अकाउंट से खरीदते हो, सुबह के साढ़े नौ बजे से लेकर सुबह के सवा नौ बजे से लेकर दोपहर के साढ़े तीन बजे तक, उसी तरीके से आप खरीदते हो ईटीएफ। जी हां, इसको आप करंट मार्केट टाइम में खरीद भी सकते हो और बेच भी सकते हो। यह होता है ईटीएफ, एक्सचेंज ट्रेडेड फंड। अगर आपको ऐसा लगता है कि भारत के टॉप 50 कंपनी, जो मैंने स्टार्टिंग में आपको बताया, जो ब्लू चिप स्टॉक्स थे, उन उनमें जो आने वाले टाइम पे फ्यूचर में भयंकर ग्रोथ है बहुत ज्यादा, तो आप डायरेक्ट खरीद सकते हो निफ्टी 50 ईटीएफ। आप खरीद सकते हो पूरा का पूरा बाजार का ईटीएफ, पूरा इंडेक्स का ईटीएफ, ठीक है ना, निफ्टी 50 ईटीएफ। अब होगा क्या कि भैया ये है आपका ईटीएफ, निफ्टी 50 का ईटीएफ। अब आपको क्या करना है कि इसका टाइमिंग एकदम मार्केट के हिसाब से चलेगा। म्यूचुअल फंड होता है कि आप कभी भी खरीदो, दिन में फर्क नहीं पड़ता, उसमें आपको एनएवी यूनिट अलॉट किया जाएगा। लेकिन जो ईटीएफ होता है वो बिल्कुल शेयर की तरह होता है। तो अगर आपको लगता है कि आप ब्लू चिप म्यूचुअल फंड में पैसा ना लगाकर आप ईटीएफ में पैसा लगाओगे, आप पैसिव फंड में पैसा लगाओगे, तो उसके लिए आप निफ्टी 50 का ईटीएफ खरीद सकते हो। इससे होगा क्या कि जो ब्लू चिप स्टॉक वाला जो म्यूचुअल फंड होगा ना, उस केस में जो फंड मैनेजर होगा वो अलग-अलग कंपनी के शेयर्स खरीदेगा, जो भी कंपनी ब्लू चिप्स है, बढ़िया। और ये जो निफ्टी 50 ईटीएफ है ना, इसमें क्या होगा कि जो भारत की टॉप 50 कंपनी जिस रैंक में लगी हुई है ओवरऑल पूरे इंडेक्स में, पूरे मार्केट में, उस हिसाब से आपके पैसे को एलोकेट कर दिया जाएगा। इसमें फंड मैनेजर अपना कोई भी एक्स्ट्रा दिमाग नहीं लगाने जाएगा जो फंड मैनेजर म्यूचुअल फंड के केस में लगाएगा, राइट। इसीलिए ईटीएफ जो होता है ये सबसे बढ़िया होता है क्योंकि इसमें वॉल्यूम काफी ज्यादा होता है और इसको आप ड्यूरिंग द मार्केट आवर अभी यहां पर खरीदकर यहां पर भी बेच सकते हो ड्यूरिंग द मार्केट आवर। आप इसको मार्केट आवर के अंदर कभी भी खरीदकर कभी भी बेच सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। इसमें एक्सपेंस रेशियो ऑलमोस्ट ना के बराबर होता है मेरे दोस्त, ना के बराबर। इसीलिए ईटीएफ जो होता है वो अपने आप में बहुत ही बेस्ट कैटेगरी है। आप ईटीएफ में पैसा लगा सकते हो, ईटीएफ में पैसा बनता है, 100% बनता है, बस आपको बनाने आना चाहिए। ईटीएफ के ऊपर मैंने मास्टर क्लास ऑलरेडी बनाया हुआ है, आप सर्च कीजिए Mrinmoy Finance ईटीएफ, आपको मेरे बहुत सारे वीडियो मिल जाएंगे। लेकिन अगर आपको इसके ऊपर एक और डेडिकेटेड वीडियो चाहिए और आपको इंडिया के बड़े इन्वेस्टर से ईटीएफ इन्वेस्टिंग के बारे में समझना है, और भी चीजें सीखनी है तो आप कमेंट कीजिए, मैं उसके ऊपर भी वीडियो ला दूंगा, मेरी गारंटी है, राइट। आप बस कमेंट कीजिए, आपको मैं तीन चार पांच ऑप्शन बता दिया, जाइए अपना इन्वेस्टमेंट शुरू कीजिए। और डिमांड एंड सप्लाई का कंसेप्ट हमेशा याद रखिएगा कि अपना पैसा वहीं लगाइए जहां पर फ्यूचर में डिमांड सबसे ज्यादा है, नहीं तो आप अपना पैसा बनाओगे नहीं, उल्टा गवा दोगे, राइट। शुक्रिया वीडियो देखने के लिए, thank you so much guys for watching this video. मिलते हैं अगले वीडियो में, love you, tata, bye bye.